हेलो फ्रेंड्स मैं जा रहे थी डॉक्टर के पास because I'm not doing well कुछ दिनों से मेरी तबियत भी अच्छी नहीं है जिसकी वज़े से मैं एक भी वीडियो नहीं बना पा रहे थी आप लोगों के साथ एक भी रेस्पी शेयर नहीं कर पा रहे थी तो बस मैं आ गई थी हॉस्पिटल और अंदर जाके पता किया तो जो मेरे डॉक्टर है वो ओटी में थे जिसकी वज़े से मुझे उनका थोड़ा सा वेट करना पड़ा तो मैं वेट कर रहे थी और मैं थी हॉस्पिटल के 11 फ्लोर पे जहां से मेरे शेहर का जो नजारा था बहुत ही जादा शानदार नजार और आप देख सकते हैं यहां से मेरा जो शेहर है वो कितना जादा खुबसूरत नजार आ रहा है और मौसम भी इतना प्यारा हो रखा था ना कि मतलब ये नजारा ना देखते ही बन रहा था बस तो बस इस नजारे का लुथ उठाते हुए ही मेरे डॉक्टर की कॉलिंग हो और मैं चली गई चेक अप कराने के लिए और फटा फट से वहां से चेक अप कराके हम घर की तरफ लौट रहे थे कि इतने में जमा जम बारिश शुरू हो गई और बस सबको भूग भी लग रही थी बहुत जोरों की तो बस मैं घर आ गई फटा पट से मैंने ज्यादा मैंने एक बोल में ये मूम की बड़ी प्रेंट्स ये किसी भी ग्रॉसरी सौप पे इजीली मिल जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है इन फ्यूचर कभी हुआ तो मैं ये मूम की बड़ी बनाने की भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही आसानी से य हरी मिर्च ये बहुत जादा तीकी हरी मिर्च नहीं है और यहां पे दो मीडियम साइज के मैंने रफली चौप की हुए प्याज ले लिये हैं और एक से दो इंच अद्रक का तुकड़ा लिया है और इन सारी चीजों को अच्छे से हम डाल देंगे ग्राइंडर जार में और था हिंफया प्यंदर कर्षा की है उन में को न काड़ा है में तो मैं तो यहां पर दिया कोटर में और इसन। अँप में दायरेक्ता जे जापका शाड़ा है और यह बहुत ही जादा टेस्टी बनके तयार होती है तो इस तरह से मैंने बड़ी को फ्राइ कर लिया है हलका सा और बस अब मैं इनको निकाल लूँगी एक बोल में और जो हमारी सबजी है वो मैं इसी कुकर में बना के रेडी करूंगे और बस यहां पर मैंने ऑईल गरम होत हींग इसका बहुत ही जाद अच्छा फ्लेवर आता है बड़ी की सबजी में तो बस हींग डालने के बाद मैं एट कर दूंगे यहां पर मसाला जो हमने ग्राइंड करके रखा था तो बस मसाले को अच्छे से हम डाल के इसको चला देंगे और दो मिनिट इसको अच्छे से क करते हैं दूसरी तैयारी तो यहां पर मैंने तो में ने मीडियम साइज कर लैती हूं और ग्राइंडर जार में इनकी हमें एक प्योरी बनानी है ए सैंच्छे में कट करके ली लेती हूं दोनों ददमाटर को और चाहाँ को मैं लूंगी यहां पर एक आप बड़े साइज के बड़ी के साथ आलू का जो एक combination है ना बोगधी जादा unique combination है बोगधी जादा tasty लगते हैं यह तो बस tomato कट गए है इसको grind होने के लिए रखा है साथ ही मैं एक आलू कट कर रही हूं और आलू भी हमारा almost cut हो चुका है तो मैं बना लेती हूं एक masala तो यहाँ पे मैंने एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च ले ली है साथ ही एक चमच धनिया पाउडर ले लिया है और आधा चमच हल्दी पाउडर ले लूँगी और आधा चमच जो है वो लाल मिर्च पाउडर ले लूँगी क्योंकि जो हमने हरी मेर्च यूज की है वो बहुत जादा तीखी नहीं थी तो बस इन सारी चीजों में थोड़ा सा पानी डाल के इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और इसकी एक हमें इस तरह से जो कंसिस्टेंसी है वो ऐस तरह से रखनी है तो यह मसाला बिल्कुल रेडी है और अब चेक कर लेते हैं हमारा जो प्यास का मसाला है उसे तो वो हलका सा तो खो गया है तो इसको हम एड़ कर देंगे इस मसाले में और बस अच्छा सा इन मसालों को हमें भून लेना है दो मिनिट के लिए और आप देख सकते हैं इसकी जो कंसिस्टेंसी है बहुत ही जादा ठिक है तो बस मसाले हमारे भून गए है और ग्रेवी जो है वो एकदम रेडी है तो बस मैं यहाँ पर एड़ कर दूंगी अब आलू और साथ ही मैं एड़ कर दूंगी यहाँ पर बड़ी जो कि हमने फ्राइ करके रखी थी तो बहुत इजी एंड टेस्टी रेसिपी है जरूर से ट्राइ कीजिएगा तो बस मैंने यहाँ पर यह फ्राइड बड़ी भी एड़ कर दी है आलू के साथ और इनको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं एड़ कर दूंगी यहाँ पर टोमैटो प्योरी जो कि हमने बना के रखी थी और बस अब इनको भी अच्छे से मिक्स करेंगे आप देख सकते हैं अभी जो हमारी सबजी की कंसिस्टेंसी है बहुत ज़्यादा ठिक है तो अभी हमें बड़ियों को पकाना भी है तो इसकी लिए हमें इसको थोड़ा सा इसमें पानी रालना पड़ेगा तो मैं अभी सम्थिंग एक ग्लास पानी लगभग इसमें मैं यूज कर रही हूँ तो ये थोड़ा सा पतली हो जाएगी सबजी लेकिन पकने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी वापस से वैसी ही गाड़ी हो जाएगी तो बस स्वाद अनुसार नमक एड़ कर दिया है और अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद मैं कर दूंगी कुकर का धकन बंड और इसको कवर करके पकाएंगे हम 5 से 6 सीटी आने तक और जब तक हमारी सीटी आ रही है चलिए मैं दूसरे काम कर लेती हूँ और बस कुकर हमारा ठंडा हो गया है चलिए सबजी चेक करते हैं तो ये देखिए बंके तयार है गर्मा गरम बड़ी की सबजी तो अभी मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया एड़ कर रही हूँ और सा बहुत ही जादा अच्छी खुश्बू इसमें से आ रही है और अब मुझसे तो रहा नहीं जा रहा है बस पटा पट से मैंने चपाती भी रेडी कर ली है जब तक सबजी हमारी रेडी हुई है तो बस इनको अब हम सर्व कर लेते हैं इस तरह से मिक्स करके आप देख सकते ह हमारी जो सबजी है कितने ही बढ़िया गाड़ी गाड़ी बनके तयार हुई है तो गर्मा गरम मुझ की बढ़ी के साथ रेडी है यह टेस्टी सी प्लेट जिसको खाय बिना मुझसे तो बिल्कुल भी नहीं रहा जा रहा है बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है तो ज सब्सक्राइब करना मत भूला और अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में जरूर से शेयर करना मिलती हूं एक न्यू व्लॉग के साथ तब तक के लिए टेक केर और बाबाए